Rajasthan Current Affairs 8 February 2023। दोस्तों स्वागत है आप सभी का Rajasthan Current Affairs की आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज है 8 फरवरी 2023 और आज के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप इस वीडियो को पेशेंस बनाकर अंत तक जरूर देखना, हम आपका साथ अंत तक निभाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों आप सबके सामने कि राजस्थान हाई कोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश जिन्हें सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है वे कौन हैं? दोस्तों वे अपने पंकज मित्तल। कौन है? पंकज मित्तल। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से। तो Pankaj Mittal, Mittal chief justice Rajasthan high court. ठीक है, राजस्थान हाई कोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश पंकज मित्तल को सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। राजस्थान हाई कोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश पंकज मित्तल को सुप्रीम हाई कोर्ट न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। पंकज मित्तल 14 अक्टूबर 2022 को राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने थे और राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश बनने से पहले पंकज मित्तल जम्मू कश्मीर के मुख्य न्यायाधीश थे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न है, राजस्थान मिलेट्स मिशन योजना के तहत किस जिले में मिलेट्स उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों अपने जोधपुर जिले में मिलेट्स उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, इसके बारे में बात करें तो राजस्थान मिलेट मिशन योजना के बारे में बात करें तो राजस्थान राज्य सरकार द्वारा मोटे अनाज, जिसको मिलेट्स के नाम जाना जाता है, उसको बढ़ावा देने के लिए राजस्थान मिलेट्स मिशन चलाया जा रहा है। जोधपुर जिले में 5 करोड़ रुपए की लागत से मिलेट्स उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। साथ ही और साथ ही 100 प्राथमिक प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना के लिए 40 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं शुद्ध के लिए युद्ध मुखबिर योजना 2022 के तहत राजस्थान में अनसेफ यानी कि खाने योग्य नहीं मामलों में कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो दोस्तों अनसेफ मामलों में कौन सा जिला पहले स्थान पर आया है? तो इसमें से पहला जिले पर पहला स्थान पर आया है अलवर जिला। कौन सा? अलवर जिला। ठीक है, चलिए बात करें युद्ध के लिए शुद्ध मुखबिर योजना 2022 की, तो युद्ध के लिए शुद्ध मुखबिर योजना 2022 के तहत राजस्थान में अनसेफ जिसको खाने योग्य नहीं मामले में पांच जिले टॉप पांच जिले आए हैं, जिसमें से अलवर पहले पर, दूसरे पर जयपुर, तीसरे पर जोधपुर और चौथे पर सिरोही और पांचवें पर बाड़मेर आया है। वर्ष 2022 के आंकड़ों के आधार पर राजस्थान में अनसेफ मामलों में अलवर जिला प्रथम स्थान पर और जयपुर जिला दूसरे स्थान पर आया है। ठीक है, आपसे पूछ सकता है दूसरे स्थान पर कौन सा जिला है, तो जयपुर जिला, और प्रथम स्थान आपसे पूछ सकता है तो कौन सा है, अलवर जिला है। ठीक है, युद्ध के लिए शुद्ध के लिए युद्ध अभियान में मुखबिर को खाद्य लैब में अनसेफ पाए जाने पर इक्यावन हजार रुपये राशि व सब स्टैंड पाए जाने पर दस हजार रुपये की राशि दिए जाने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, बांसवाड़ा में 4 फरवरी 2023 को कौन सा दीक्षांत समारोह मनाया गया? तो दोस्तों ये चौथा दीक्षांत समारोह मनाया गया था बांसवाड़ा में 4 फरवरी 2023 को।
अगला है Rajasthan में सिद्धार्थ चौधरी ने भोपाल में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया तथा गोल्ड मेडल जीता। इनका संबंध कौन से खेल से है? तो दोस्तों अपने सिद्धार्थ चौधरी का जो संबंध है दोस्तों वो अपने शॉर्ट पुट खेल से संबंधित है, ठीक है। इनके बारे में बात करें तो खेल, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सिद्धार्थ ने नेशनल रिकॉर्ड के साथ जीता गोल्ड मेडल, ठीक है। Rajasthan के सिद्धार्थ चौधरी ने भोपाल में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में शॉट पुट इवेंट में 21.04 मीटर गोला फेंककर राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया तथा गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना दोस्तों, क्योंकि आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण वीडियो आपको इस चैनल पर उपलब्ध होती रहेगी, ठीक है। और इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जिसका नाम है Rajasthan GK Training, और वहां से आप फ्री में पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो। Thank you, धन्यवाद।